नमस्कार, मैं Ravish Kumar. बेबस संस्थाओं से भी बुलंद आवाजें आ सकती हैं। युद्ध रोकने में संयुक्त राष्ट्र और उसके बनाए कानून भले ही बेकार साबित होते रहे हैं, मगर इसी संस्था के महासचिव यानी प्रमुख अंतोनियो गुतेरेस के भाषण ने संयुक्त राष्ट्र को थोड़ी देर के लिए प्रासंगिक बना दिया। संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियां कह रही हैं कि मदद पहुंचाने के लिए घुटनों पर झुककर मांग की जा रही है। अभी जितनी मदद पहुंच रही है उससे 20 गुना ज्यादा मदद पहुंचाने की जरूरत है। दुनिया में शायद ही किसी को यकीन हो कि युद्ध रुकवाने में संयुक्त राष्ट्र की कोई प्रभावशाली भूमिका बची है, मगर अब तो मदद पहुंचाने के काम में भी उसकी भूमिका सीमित होती जा रही है। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने अपने भाषण के बाद ट्वीट कर दिया कि hamas का हमला शून्य में नहीं हुआ है, मगर यह भी दोबारा से ट्वीट किया कि फलस्तीन को शिकायत है, इसका मतलब नहीं कि hamas का हमला सही है। इज़राइल पर जो हमला हुआ है उसके बहाने आप नागरिकों पर विनाशकारी हमले को सही नहीं कह सकते। यह भी उन्हीं के भाषण का हिस्सा था। इज़राइल ने संयुक्त राष्ट्र के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, लेकिन इज़राइल qatar की तारीफ क्यों करने लगा है, हम इस पर भी इस वीडियो में आगे बात करेंगे। न्यूयॉर्क में मौजूद इज़राइल के विदेश मंत्री एली कोहेन ने गुतेरेस के संबोधन के बाद ट्वीट कर दिया कि मैं महासचिव से नहीं मिलूंगा। संयुक्त राष्ट्र में इज़राइल के राजदूत गिलाद एर्दान ने पत्रकारों से कहा कि गुतेरेस के बयान समझ से बाहर हैं और संयुक्त राष्ट्र के महासचिव से इस्तीफे की मांग कर दी, यह कहते हुए कि गुतेरेस आतंकवाद का समर्थन करते हैं। अल जजीरा ने रिपोर्ट किया है कि संयुक्त राष्ट्र में इज़राइल के राजदूत ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र के चीफ के बयान के बाद इज़राइल संयुक्त राष्ट्र के अधिकारियों को वीजा नहीं देगा। इज़राइल ने संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार मामलों के अंडर सेक्रेटरी जनरल को वीजा देने से इनकार कर दिया है। उन्हें सबक सिखाने का वक्त आ गया है, ऐसा कहा है। जिन पर मानवाधिकार के लिए मदद पहुंचाने की जिम्मेदारी है, इज़राइल उन्हीं को hamas का समर्थक बता रहा है। इसी संयुक्त राष्ट्र की बैठक में america के विदेश सचिव ने कहा कि जो नागरिक हैं वो नागरिक हैं और वो नागरिक हैं, फलस्तीनी नागरिकों की रक्षा होनी चाहिए। ये बातें सुनने में तो अच्छी लगती हैं, लेकिन वही america इज़राइल को हथियारों की सप्लाई भी कर देता है ताकि हमला जारी रहे। america केवल बयान दे रहा है या नसीहत दे रहा है। युद्ध के अपराध के नियम तो यह भी कहते हैं कि जो भी इसमें शामिल होता है, जो हथियार देता है, वह भी अपराधी है। तो क्या america खुद को इज़राइल के साथ युद्ध का अपराधी मानेगा, मानता है? सब अपनी अपनी सोच रहे हैं, gaza की कोई नहीं सोच रहा। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के बचाव में कौन आया? क्या कोई नाम आपको नजर आया? gaza में 6 लाख लोग संयुक्त राष्ट्र के शिविरों में रह रहे हैं।
संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने कहा कि इन शिविरों में ईंधन नहीं है। इज़राइल की सेना आईडीएफ अब संयुक्त राष्ट्र के शिविरों को भी निशाना बना रही है। यूएनआरडब्ल्यूए संयुक्त राष्ट्र राहत व कार्य एजेंसी को ट्विटर पर पलटकर जवाब देने लगी है। यूएनआरडब्ल्यूए ने जब 24 अक्टूबर की रात ट्विटर पर लिखा कि 25 अक्टूबर की रात तक हमारे पास ईंधन नहीं बचेगा, इसकी वजह से हमें अपने मदद कार्य को रोकना पड़ेगा। अगर ईंधन नहीं मिला तो कल रात तक gaza में राहत का काम रुक जाएगा। इस पर इज़राइल की सेना आईडीएफ ने यूएनआरडब्ल्यूए के ट्वीट को एक ड्रोन तस्वीर के साथ रीट्वीट किया और लिख दिया कि ये hamas के फ्यूल टैंक हैं, इनमें पाँच लाख लीटर से भी अधिक ईंधन है। hamas से पूछो अगर आपको थोड़ा ईंधन मिल सकता है। Ask Hamas if you can have some. Israel को दिखने लगा है कि इस मंच से, संयुक्त राष्ट्र के मंच से अंतोनियो गुतेरेस का भाषण दुनिया भर में फलस्तीन को पहले पन्ने पर पहुंचा देगा, जिन पन्नों पर ज्यादातर इज़राइल का ही पक्ष नजर आता है। राहत व बचाव कार्य में संयुक्त राष्ट्र के 35 कर्मचारी gaza में मारे गए हैं। हम आज के वीडियो में इस पर भी बात करेंगे। संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख अंतोनियो गुतेरेस ने अपने भाषण में उस नब्ज पर हाथ रख दिया जिस पर इज़राइल लगातार पर्दा डालने की कोशिश कर रहा है। गुतेरेस ने कहा कि इस युद्ध के कारण समाज में ध्रुवीकरण और तनाव तेजी से फैल रहे हैं, इसलिए हमें सिद्धांतों को लेकर स्पष्ट रहना होगा और इसकी शुरुआत नागरिकों की सुरक्षा और सम्मान के मूल सिद्धांत से होती है। उन्होंने कहा कि सभी बंधकों के साथ मानवीय व्यवहार होना चाहिए और बिना शर्त उन्हें रिहा किया जाए। यह भी स्वीकार करना जरूरी है कि hamas का हमला शून्य में नहीं हुआ है। छप्पन साल से फलस्तीन के लोगों को बंधक बनाया गया है। वे दम घोटू हालात में रहने के लिए मजबूर किए गए हैं। उन्होंने देखा है कि उनकी जमीन किस तरह से कोई निगलता जा रहा है। यहाँ के लोग पहले से ही हिंसा से घिरे हैं। उनकी अर्थव्यवस्था की गर्दन मरोड़ दी गई है। उनके लोगों को विस्थापित होना पड़ा है। उनके घरों को ध्वस्त कर दिया गया। उनकी उम्मीदें तेजी से खत्म होती जा रही हैं कि दुखों का राजनीतिक समाधान हो भी सकता है। युद्ध के अपने नियम होते हैं। हमें मांग करनी चाहिए कि सभी पार्टियां अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार के कानून का सम्मान करें, अस्पताल और संयुक्त राष्ट्र की इमारतों का सम्मान करें जहां पर इस समय 6 लाख फलस्तीनी रह रहे हैं। नागरिकों की सुरक्षा का मतलब यह नहीं कि 10 लाख लोगों को आप जगह खाली कर दक्षिण जाने के लिए कह दें, जहां ना शिविर है, पानी है, ना भोजन है, ना दवा, ना ईंधन। दक्षिण में भी लगातार बमबारी हो रही है। मैं मानवाधिकार के कानूनों के उल्लंघन को लेकर बहुत चिंतित हूं।
कोई भी पार्टी इन कानूनों से ऊपर नहीं है।
Even war has rules. It is important to also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum. The Palestinian people have been subjected to 56 years of suffocating occupation. I am deeply concerned about the clear violations of international humanitarian law that we are witnessing in Gaza.
एक स्तर पर देखिए तो जब तक इज़राइल के संबंध हर मुल्क से बेहतर हैं तब तक उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि संयुक्त राष्ट्र क्या कहता है, उसमें क्या कहा जा रहा है और सड़कों पर जनता क्या कह रही है। मगर संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख के भाषण के बाद इज़राइल के विदेश मंत्री की प्रतिक्रिया से यह नजर आने लगा कि इज़राइल पर मनोवैज्ञानिक असर हो रहा है। वह चिढ़ने लगा है कि दुनिया केवल उसकी बात क्यों नहीं कर रही है, फलस्तीन की भी बात क्यों कर रही है। इस बाताबाती में राहत सामग्री का अभियान प्रभावित हो रहा है। ईंधन को लेकर इज़राइल और अमेरिका अलग-अलग बातें कर रहे हैं, मगर इज़राइल की ही चल रही है। इज़राइल मानने को तैयार नहीं कि gaza में ईंधन की कमी है। कहता जा रहा है कि hamas के पास पर्याप्त ईंधन है। कह रहा है कि उस पर हमला करने के लिए संयुक्त राष्ट्र और नागरिकों के ईंधन hamas ने चुराए हैं। मंगलवार को व्हाइट हाउस ने कहा कि gaza के भीतर ईंधन की सप्लाई की इजाजत दी जानी चाहिए। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के प्रवक्ता जॉन कर्बी ने कहा कि हम ईंधन को लेकर इज़राइल की बात समझते हैं, मगर gaza में ईंधन का पहुंचना बहुत जरूरी है। 24 अक्टूबर को रफाह की सीमा से कोई मदद नहीं भेजी जा सकी। 25 अक्टूबर को फिर से 20 ट्रक राहत सामग्री लेकर रवाना हुए। संयुक्त राष्ट्र की वेबसाइट पर लिखा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ईंधन, दवा और पानी को उत्तरी gaza के अस्पतालों तक नहीं पहुंचा पा रहा, क्योंकि सुरक्षा की गारंटी नहीं है। WHO ने मांग की है कि तुरंत ही युद्ध विराम हो ताकि मानवाधिकार मदद पहुंचाई जा सके। 7 अक्टूबर से पहले हर दिन gaza में 100 ट्रक मदद सामग्री लेकर जाते थे। हमले के 2 हफ्ते के बाद पहली बार 20 ट्रक ही जा सके। UN ने कहा है कि gaza की 2/3 मेडिकल इकाइयां काम करना बंद कर चुकी हैं। इनमें 35 में से 12 अस्पताल शामिल हैं। कई बार लगता है कि इज़राइल इसलिए भी बमबारी ज्यादा कर रहा है ताकि धमाकों की आवाज में फलस्तीन के सवाल गुम हो जाएं, मगर ऐसा नहीं हुआ। हर जगह फिर से छपने लगा है। 1917 में फलस्तीन के साथ क्या हुआ, 1948 में क्या हुआ, 1967 में फलस्तीन के साथ क्या हुआ, 2008 में क्या हुआ और 2023 में क्या हो रहा है। जब से gaza में राहत सामग्री पहुंचने लगी है तभी से इज़राइल ने अपनी बमबारी तेज कर दी है। पिछले 24 घंटे में gaza में 700 लोग मारे गए हैं और उसके पहले के 24 घंटे के हमले में 400 लोग मारे गए।
अब gaza में मरने वालों की संख्या 6000 के करीब पहुंचने लगी है। 20,000 से अधिक लोग घायल बताए जा रहे हैं। hamas के हमले में 1400 लोग मारे गए। इज़राइल इसे जितनी मजबूती से रखता है वहीं पर यह संख्याएं भी छाप दी जा रही हैं। gaza में hamas सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि सोमवार 23 अक्टूबर की रात 700 से अधिक फलस्तीनियों की मौत हुई है। फलस्तीनी स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि 18 दिन के हमलों में पाँच हजार सात सौ इक्यानवे फलस्तीनी मारे जा चुके हैं। इसमें 2360 बच्चे हैं। रॉयटर्स ने लिखा है कि वे स्वतंत्र रूप से इन आंकड़ों की पुष्टि नहीं कर सकते। westbank में जेनिन में ड्रोन हमले के बाद अब तक मलबे से शव मिल रहे हैं। 7 अक्टूबर से लेकर अब तक westbank में इजरायली हमलों के बाद 100 फलस्तीनियों की मौत हो चुकी है। अस्पताल काम करना बंद कर रहे हैं और यहां नसीहतों और बयानों का खेल चल रहा है। इज़राइल से लौटने के बाद जो biden ने कहा था कि वे इज़राइल इसलिए गए थे ताकि gaza में मदद पहुंचाने का रास्ता निकल सके और इसमें सफल रहे। लेकिन 18 तारीख के उनके दौरे के बाद आज 25 तारीख है, एक सप्ताह में भी मदद का काम अटका हुआ है। यह america की सफलता है, अगर आप इसे सफलता मानते हैं तो। अब तो america के राष्ट्रपति जो biden भी कह रहे हैं कि राहत का काम तेज नहीं है। यूक्रेन युद्ध के समय america रूस पर लगातार प्रतिबंध लगाया जा रहा था। फरवरी 2022 से लेकर अब तक वो 2200 प्रतिबंध लगा चुका है, मगर यहां उसकी भूमिका अलग नजर आती है। वह इज़राइल का दोस्त भी बन रहा है और gaza के फलस्तीनियों का हमदर्द भी। america ने अभी तक कुछ भी ऐसा नहीं कहा या किया या चेतावनी नहीं दी है जिससे इज़राइल पर रोक लगे। आखिर america की चेतावनी कब काम आएगी? 18 अक्टूबर को जब ब्राजील ने प्रस्ताव लाया कि मानवीय मदद के लिए युद्ध रोक दिया जाए, तब america ने विरोध कर दिया। अब वही america कह रहा है कि मानवीय मदद के लिए युद्ध रोक दिया जाए, जबकि उस समय america को ही मनाने के लिए युद्ध विराम, सीज फायर की जगह मानवाधिकार विराम का इस्तेमाल किया गया। america ने कहा है कि यह समय युद्ध विराम का नहीं है क्योंकि hamas के पास बंधक हैं, मगर hamas कह रहा है कि इजरायली बमबारी में 20 बंधक मारे गए हैं और इज़राइल कह रहा है कि बंधकों के कारण वह हमला नहीं रोकेगा। इसलिए हमारा जोर इस बात पर है कि इस वक्त किसी के बयान को नमक बराबर ही समझें जब तक कि युद्ध विराम ना हो और शांति के कुछ ठोस प्रयास नजर ना आए। Israel विक्टिम ऑफ विक्टिम बन रहा है।
हजारों बम बरसाकर करीब 6000 लोगों को मार देने के बाद इज़राइल जता रहा है कि इस पूरी लड़ाई में पीड़ित अगर कोई है वही है। कई प्रमुख देशों ने hamas की निंदा की है, उसके खात्मे के अभियान को सपोर्ट किया है। फिर भी इज़राइल कहे जा रहा है कि दुनिया hamas को उसके अपराध के लिए कब जवाबदेह ठहराएगी, मगर दुनिया तो यह सवाल भी उठा रही है कि इज़राइल फ़लस्तीन के साथ दशकों से जो अपराध करता रहा है उस पर भी बात हो। क्या इन सवालों पर इज़राइल के किसी भी बयान में आपको कोई जवाब मिला है? गुतेरेस का यह भाषण उन आवाजों को सर्वोच्च मंच देता है जो दुनिया भर के मुल्कों में सड़कों पर उतरी जनता की तरफ से आ रही है। इज़राइल भले ही बमबारी के मामले में भारी पड़ रहा है, मगर नैरेटिव की सतह पर फ़लस्तीन का मसला भी बराबरी से उठने लगा है। जितनी तेजी से इज़राइल gaza पर बम गिरा रहा है, उतनी ही तेजी से फ़लस्तीन के साथ उसने क्या किया है, किस तरह से जमीनें हड़पी हैं, लोगों को कैदी बनाया है, यह बात भी दुनिया में फैल रही है। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने कह दिया कि फ़लस्तीन का गला घोंट दिया गया, उसकी जमीनें हड़प ली गईं। उनकी यह बात इज़राइल को बहुत दिनों तक भारी पड़ेगी कि hamas का हमला शून्य में नहीं हुआ। ओबामा ने भी इसी बात को अलग तरीके से कहा है कि नागरिकों पर हमले के कारण पीढ़ियों तक फ़लस्तीनियों के मन में दरारें पड़ जाएंगी, नफरतें भर जाएंगी, इज़राइल के लिए ग्लोबल समर्थन कम होता जाएगा। लेकिन इज़राइल ने ओबामा के पत्र पर नाराजगी जाहिर नहीं की। क्या उसका गुस्सा भी संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के भाषण के बहाने निकल रहा है? 7 अक्टूबर से मध्य पूर्व में युद्ध के फैलने की आशंकाएं जाहिर की जा रही हैं। रूस, चीन, america और ऑस्ट्रेलिया के युद्धपोत के पहुंचने की खबरें आती हैं, मगर अभी तक वहां ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कई बार लगता है कि युद्ध के फैलने की बात बेवजह है। अगर इसे मध्य पूर्व के देशों में फैलना होता तो 19 दिनों में फैल चुका होता। इन 19 दिनों में america और यूरोप के देश gaza के लिए कुछ खास हासिल नहीं कर पाए। वे इज़राइल का दौरा करते रहे और अपनी राजधानी लौटते रहे। इसी सूची में फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों का भी नाम जुड़ गया है। फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों ने कहा है कि hamas को खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन बने, फ्रांस उसमें शामिल होना चाहेगा। क्या मैक्रों यह कह रहे हैं कि वे भी इज़राइल के साथ इस युद्ध में उतरना चाहते हैं या गठबंधन बनाकर इज़राइल को थोड़ा नियंत्रित करना चाहते हैं कि युद्ध का फैसला अलायंस के हिसाब से हो? सवाल है कि इस अलायंस का लीडर कौन होगा? क्या यह गठबंधन भी उसी तरह gaza पर उत्पात मचाएगा? iran ने कहा है कि वह इज़राइल पर हमला करेगा, वह कई बार कह चुका है। इज़राइल लगातार iran पर आरोप भी लगा रहा है। लेकिन संयुक्त राष्ट्र में america के विदेश सचिव ब्लिंकेन ने कहा कि america iran से सीधा युद्ध नहीं चाहता। america नहीं चाहता कि युद्ध बड़ा हो, बशर्ते उसके नागरिकों पर iran के बनाए हुए संगठन कोई हमला ना करें।
एक सवाल है, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र modi भी अपने दोस्त netanyahu के लिए इज़राइल जाएँगे? दोस्ती है तो इतनी देरी क्यों? फिल्म अभिनेत्री kangana ranaut ने दिल्ली में इज़राइल के राजदूत से मुलाकात की है। इज़राइल की सरकार के आधिकारिक ट्विटर चैनल ने kangana ranaut का शुक्रिया अदा करते हुए ट्वीट किया है कि हम भारत से मिल रहे प्यार को महसूस करते हैं। इज़राइल ने तस्वीर भी जारी की है। इज़राइल अभी तक hamas की तुलना अलकायदा, आईसिस, हिजबुल्लाह, नाजी जर्मनी से कर चुका है, मगर कंगना ने hamas को रावण से जोड़ दिया। इस पूरे मामले में america से भी ज्यादा कंगना अपने राजनयिक दायित्वों को निभा रही हैं। इन तस्वीरों से जनता के स्तर पर भारत अपनी दोस्ती का इजहार करता लग रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री modi कब तेल अवीव जाकर पहले की तरह बीबी से दोस्ती का इजहार करेंगे? क्या हुआ अगर प्रधानमंत्री मणिपुर नहीं गए, मगर इज़राइल जाने से कौन रोक सकता है? केवल चुनाव रोक सकता है। फिल्म अभिनेत्री kangana ranaut दिल्ली में इज़राइल के राजदूत से मिलाती हैं। प्रधानमंत्री modi भी तेल अवीव तो जा ही सकते हैं। इज़राइल ने वैसे भी कंगना के बहाने प्रधानमंत्री का शुक्रिया अदा किया है। इज़राइल के पक्ष में भारत में इतना अच्छा माहौल बनाने के बाद भी विदेश मंत्री और प्रधानमंत्री modi तेल अवीव नहीं गए, ये अच्छी बात नहीं है। इस पूरे मामले में भारत की गंभीरता को गंभीरता से ही लिया जाना चाहिए। kangana ranaut की राजनयिक भूमिका है, मनोज तिवारी की नहीं है, हेमा मालिनी की नहीं है। इस पर आप बहस कर सकते हैं, मगर इस राजनयिक भूमिका को खारिज नहीं कर सकते। भारत की यही विशिष्टता उसे विश्व गुरु के स्तर पर ले जाती है। अरब देशों की भूमिका भी जहाँ थी वही नजर आ रही है। बोलने के अलावा वे भी कुछ ज्यादा हासिल नहीं कर पाए। ऐसा लगता है कि अरब देश पब्लिक के लिए बयान दे रहे हैं और भीतर भीतर इज़राइल का साथ दे रहे हैं। तुर्की ने कहा है कि जो इज़राइल का साथ दे रहे हैं gaza पर हमले के अपराधी हैं। saudi अरब और संयुक्त अरब अमीरात भी मिलीजुली बातें करने लगे हैं। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की मीटिंग में संयुक्त अरब अमीरात ने कहा कि तुरंत युद्ध विराम हो, नहीं तो ये टकराव इलाके में फैल सकता है, पूरे विश्व को प्रभावित कर सकता है।
عام 1966 أصدر هذا المجلس قرارا لوقف الحرب والذي ساهم في انطلاق أطول احتلال عسكري إلى يومنا هذا.
संयुक्त अरब अमीरात ने कहा है कि चरमपंथी समूह इस टकराव का फायदा उठाकर अपने एजेंडा को बढ़ावा देंगे। इस संदर्भ में संयुक्त अरब अमीरात ने दक्षिणी लेबनान, ऑक्यूपाइड सीरियन गोलान और लाल सागर में बढ़ते तनाव की ओर इशारा किया है।
فهل منطقة تعيش سلسلة من الحروب؟
मध्य पूर्व में युद्ध फैल जाएगा, इसकी चिंता इज़राइल को नहीं दिखती। वह gaza पर बेतहाशा हमला किए जा रहा है। अभी तक इज़राइल ने gaza पर जितनी तबाही बरपाई है, क्या वो किसी तरह से कम है? आखिर इन देशों के हिसाब से अंतिम सीमा रेखा क्या है जिसके बाद वे अपने बयानों को एक्शन में बदलेंगे? युद्ध टालना व्यवहारिक फैसला है, लेकिन यहाँ तो युद्ध भी नहीं टलता नजर आ रहा। अब आते हैं qatar की भूमिका पर। इज़राइल जिसकी तारीफ कर रहा है।
यह qatar की राजधानी दोहा है। दोहा इज़राइल की राजधानी तेल अवीव से 2000 किलोमीटर दूर है। जिस वक्त यह वीडियो लिया गया है उस वक्त यह मुल्क शांत और सुसज्जित नजर आ रहा है। इसकी सड़कों के किनारे समृद्धियां छलक रही हैं, क्योंकि प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से यह दुनिया का सबसे अमीर देश है और सैनिक साजो सामान पर सबसे अधिक खर्च करने वाला देश है। इसका निवेश यूरोप के खेल संगठनों में है, कई कंपनियों और प्रोजेक्ट में है। जब से qatar पर आरोप लगा है कि इसने भी hamas को बढ़ावा दिया है, qatar के निवेश को लेकर सवाल उठने लगे हैं। मामला पैसे का है, qatar को अलग थलग करना इतना आसान नहीं होगा। qatar की यह शाम इस वीडियो में बता रही है कि वो आकार में छोटा है, मगर उसके तेल, गैस और पैसे की ताकत बहुत बड़ी है। america, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन ने इज़राइल के साथ-साथ qatar से भी संपर्क साधा कि वह बंधकों की रिहाई में मध्यस्थ की भूमिका अदा करे। दो अमेरिकी नागरिकों की रिहाई भी हुई। रॉयटर्स ने सूत्रों से लिखा है कि qatar ने hamas से अपील की है कि इज़राइल की परवाह किए बगैर महिलाओं और बच्चों की रिहाई जल्दी हो। वॉल स्ट्रीट जर्नल में रिपोर्ट है कि qatar और hamas के बीच 50 बंधकों की रिहाई की बातचीत फेल हो गई क्योंकि hamas ने ईंधन की मांग कर दी। तो qatar की भूमिका पर दुनिया की नजर है, उस पर hamas को मदद पहुंचाने के आरोप हैं। तो वही qatar 200 बंधकों की रिहाई को लेकर hamas से बातचीत भी कर रहा है। qatar का कहना है कि वो रिहाई को लेकर आशावादी है। पिछले एक दशक से qatar दोहा में hamas की मेजबानी करता रहा है। hamas के प्रमुख नेता qatar में रहते हैं या रह चुके हैं, उसके नेताओं का यहां आना जाना रहा है। इज़राइल से भी उसके रिश्ते qatar के काफी अच्छे रहे हैं और qatar की भूमिका की इज़राइल तारीफ कर रहा है। एक तरफ qatar Israel की निंदा कर रहा है तो दूसरी तरफ इज़राइल ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की तरफ से कहा है कि मुझे ये कहते हुए खुशी हो रही है कि qatar मानवीय उपायों में एक अहम भागीदार बनता जा रहा है। इस समय में उनके कूटनीतिक प्रयास बेहद जरूरी हैं। जब hamas और इज़राइल के बीच युद्ध विराम हुआ था तब qatar ने ही gaza में प्रशासनिक अधिकारियों की तनख्वाह दी, गरीब परिवारों के खातों में पैसे दिए और मानवीय सहायता पहुंचाई। biden प्रशासन qatar को लेकर संवेदनशील है, उसकी भूमिका को लेकर तारीफ भी कर देता है और अपने नागरिकों की रिहाई के लिए दबाव भी डालता है। अमेरिकी विदेश सचिव एंटनी ब्लिंकन हमले के बाद अपने दौरे में qatar गए थे। qatar के अमीर ने कहा है कि इज़राइल के हमले को लेकर हमें दोहरापन मंजूर नहीं, जैसे बच्चों की जिंदगी का कोई मोल नहीं। आप इस बात को अनदेखा नहीं कर सकते कि इज़राइल ने फ़लस्तीन पर कब्जा किया है, उसे चारों तरफ से घेर लिया है, उसकी जमीन पर अपनी बस्ती बसा ली है। हम शांति के समर्थक हैं और ऐसा समाधान चाहते हैं जिसकी अंतर्राष्ट्रीय मान्यता हो। हमारा कहना है कि अब बहुत हो चुका, इज़राइल को आप हत्याएं करने की खुली छूट नहीं दे सकते। हम इस युद्ध को रोकने की मांग करते हैं ताकि नागरिकों को निशाना न बनाया जाए।
कुल मिलाकर इस वक्त बयानों का युद्ध चल रहा है, मुलाकातों का दौर चल रहा है। इन सभी गतिविधियों से gaza के नागरिकों के लिए कुछ भी हासिल नहीं हो रहा। israel के बमों की गिनती और gaza के लाशों की गिनती के अलावा बाकी दुनिया के लिए कुछ नहीं बचा। हम जिन नेताओं को पावरफुल, ताकतवर न जाने क्या-क्या कहते हैं और बनाते हैं, उन्हीं के आगे आम जनता लाचार नजर आती है। उनकी लाइफ ठीक चल रही है नेताओं की। वे इस माहौल में भी अच्छे कपड़ों में नजर आते हैं और एक दूसरे से हाथ मिलाते हुए मुस्कुराते नजर आते हैं। नमस्कार, मैं Ravish Kumar.